Navi Mumbai में कोरोना की संख्या घट रही है, हालांकि इसके लिए जरूरी वैक्सीनेशन पूरी तरह से ठप हो गया है। हालत यह है कि 45 साल से अधिक उम्र के ऐसे नागरिक जिन्होंने कोविड वैक्सीन की पहली डोज ले ली है, उन्हें दूसरी डोज तक नहीं मिल रही है। आज Navi Mumbai के सबसे बड़े वैक्सीनेशन सेंटर ईएसआईएस और मनपा हॉस्पिटल में सीनियर सिटीजन्स दूसरी डोज के लिए परेशान दिखे। उन्होंने कहा कि उन्हें दूसरी डोज के लिए बुलाया गया था, लेकिन सेंटर पर वैक्सीन उपलब्ध नहीं होने से उन्हें भटकना पड़ रहा है। बता दें कि Navi Mumbai के सभी वैक्सीनेशन सेंटर फिलहाल बंद हैं।